Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों, बिटकॉइन का प्राइस ऊपर जाए या नीचे जाए, लोगों को घंटा फर्क पड़ रहा है। तुम अगर देखोगे तो भैया किसी को फर्क नहीं पड़ रहा है कि बिटकॉइन के प्राइस को क्या हो रहा है। हाँ, airdrop कौन सा आ रहा है वो बता दो, वो हम लोग बटोर ले। <laughs> ओके, सो ये अच्छी चीज है। ओके, अगर लोगों को airdrop पसंद है तो हम लोग अच्छे अच्छे airdrop ढूंढ सकते हैं। बट मेरे भाई एक चीज हमेशा याद रखो, ये सब चीजों का प्राइस जो है ना वो ये एक अकेला शेयर चलाता है भाई, उसके अलावा, और शेयर मतलब वो शेयर मार्केट वाला शेयर नहीं, शेयर मतलब एक्चुअल शेयर। तो इसको कभी इग्नोर मत करो, ठीक है। airdrops बटोरो, बट ये चीजें सीखनी भी बहुत बहुत जरूरी है। इसीलिए हम लोग आज airdrop नहीं भैया, बट दो अच्छे altcoins जो तुम्हारे पोर्टफोलियो में होने ही चाहिए। I know financial advice नहीं है, रिसर्च करो, बट ये होने ही चाहिए तुम्हारे पोर्टफोलियो में, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बट पहले शुरू करते हैं बिटकॉइन से। ओके, बिटकॉइन अगर तुम टेक्निकली देखते हो तो भैया दुनिया भर का जोर लग गया बिटकॉइन को इस ग्रीन लाइन के नीचे लेके जाने के लिए, लेकिन बिटकॉइन हिम्मत नहीं हार रहा है। हम लोग अभी भी 200 डे वीकली मूविंग एवरेज के ऊपर है और ये एवरेज जो है ना वो लगातार ऊपर जाती ही रहेगी। ओके, कुछ चीजें जो अब मतलब लोग फंडे दे रहे हैं कि हाँ बीस हजार, sorry, two hundred day weekly trend line टूटी तो हम लोग बीस हजार डॉलर्स में जाएंगे। अगेन ये मतलब ये आज की बातें हैं, और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो तो मैं बहुत बहुत दिनों से बोल रहा हूँ कि हम लोग हमारा ये हाई नहीं तोड़ने वाले हैं। हम लोग थोड़ी देर रुकेंगे, कंसोलिडेट करेंगे। 2015 में भी हमने वही किया, उसके बाद ब्रेक करेंगे। अब हम लोग 20,000 तक जाते हैं, हम लोग यहीं साइडवेज घूमते रहते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Okay, at the end of the day तुम बॉटम मार चुके हो, at the end of the day तुम बुल रन में हो, और भैया at the end of the day तुम भर भर के पैसा छापने वाले हो। ओके, एक बुरी चीज जो अभी भी चल रही है वो यही, ये क्रॉस मेरे भाई, I hope ये वीक जो है वो अच्छा क्लोज हो ताकि ये क्रॉस घूम जाए, क्योंकि अगर ये क्रॉस आया तो हम लोगों को पता है भैया जब भी ये क्रॉस आया तब हम लोगों ने क्या देखा है। ओके, सो अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे जो है हम लोग, अ, बेरिश, सॉरी बुलिश से बेरिश हुए थे। ओके, और ये लाइन अगर तुम देखते हो और मैं प्राइस एक्शन देख लूं तो मेरे भाई ये मार्केट का टॉप था। ओके, क्लोज टू टॉप, जहां मुड़ा वो टॉप था, और मेरे भाई एक बार जब क्रॉस हो गया तो तुम्हारा गेम ही खत्म हो गया, राइट। सो इसीलिए हमें ये क्रॉस बिल्कुल नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि भैया एक ग्रीन बुलिश कैंडल आए ताकि ये क्रॉस जो है वो वापस ऊपर की तरफ घूमे या फिर साइडवेज ही रहे और हम लोग जो है परफेक्ट डायरेक्शन की तरफ चले। ओके, एक चीज जो मार्केट में बहुत अच्छी हुई है एटलीस्ट एनवीडिया के लिए, भैया एनवीडिया जो है वो एक ट्रिलियन डॉलर्स के, अ, क्या कहते हैं उसको, ग्रुप में आ गया है। ओके, 25 से 28% उसका स्टॉक बढ़ा क्योंकि उसके नंबर्स अच्छे आए। और अब वजह बड़ी सिंपल है, अब तुम देखोगे तो एआई जो है उनको जीपीयू चाहिए और ये अकेला ही है जो वो जीपीयूज बेचता है। तो मेरे भाई फेसबुक, तुम्हारा माइक्रोसॉफ्ट, गूगल सब इसी के पीछे पड़े और इसके जीपीयूज खरीद रहे और भैया इसकी चांदी चांदी हो रही है। सो वैसा सीन है, बट अगेन बहुत अच्छी बात। और अब ये देख के अपने एआई टोकन्स भी पंप होंगे। सो मेक श्योर, जैसे कि मैंने बोला था डिप में बाय किए हो, आई होप आपने नहीं किए तो हमारा वीडियो जरूर देखो टॉप एआई टोकन्स पे और बाय करो अपनी रिसर्च के बाद। ओके, उसके बाद जर्मनी की बैंड बजी है। जर्मनी जो है वो कह रहा है कि हम लोग रिसेशन में आ गए हैं। भैया यूएस पिछले दो क्वार्टर से वहीं चल रहा है, सो कुछ नई बात नहीं है। और अगेन मैं वही कहूंगा, अब लोग जो है वो थोड़े समझदार हो रहे हैं, उनको पता है कि भैया कंट्री से अब कुछ होने नहीं वाला, तो अपना पैसा जो है वो खुद से बचाओ, खुद से संभालो, देश तो सिर्फ पैसा चोरी करेगा। <laughs> ओके, सो इसीलिए लोग जो है वो crypto की तरफ बढ़ रहे हैं। वही हम लोगों ने चाइना में भी देखा, चाइना ने जो है अपनी वीडियो निकाल दी ये वाली जो हम लोगों ने कल देखी थी। अब बातें तो ये भी आ रही है कि भैया अब सीजी कहता है कि ये कोई बड़ी, मतलब ये बहुत बड़ी डील है, बट एक्चुअल में यार उन लोगों ने क्या किया, एक सोलाना बेस्ड मीम कॉइन भी जो है उसमें फीचर किया और वो पंप और डंप स्कीम थी। सो इसलिए प्रॉब्ली उन लोगों ने वीडियो निकाला होगा और मुझे नहीं लगता कि कोई रीजन है। ओके, नॉर्वे में भी हम लोग देख सकते हैं कि अब crypto जो है वो लीगलाइज होते हुए दिख रहा है। भैया वो अपने रेगुलेशंस लेके आएगा, कुछ भी लाओ वो दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, बाकी Binance पे जो है वो भी लगातार बहुत तगड़ी ग्रोथ कर रहा है। अफ्रीका, यूरेशिया और यूरेशिया कौन सा कंट्री है मुझे नहीं पता, और ईस्टर्न यूरोप में। ओके, सो ये बहुत अच्छी बात है। यूरेशिया कहीं यूरोप और एशिया का बीच का कोई टुकड़ा तो नहीं है, बट जो भी है भैया अडॉप्शन जो है वो crypto का बढ़ता जा रहा है। और अगर हम लोग हमारी ओवरऑल मार्केट देखेंगे, स्टॉक मार्केट तुम देख सकते हो डाउ जोन्स रेड में है, बट एटलीस्ट ये जो नैस्डैक है, जो अपना टेक्नोलॉजी सेक्टर है, वो ग्रीन में है क्योंकि उसको एनवीडिया ने ऊपर खींच लिया। ओके, और वहीं अगर हम लोग crypto market देखते हैं तो वापस 1.1 ट्रिलियन डॉलर्स। मैं वही कह रहा हूँ, पिछले यहाँ पे ये दिखाता है क्या इसका चार्ट, अगर हम लोग टोटल मार्केट कैप भी देखेंगे ना तो एकदम डेड है भैया, साइडवेज ही चल रही है टोटल मार्केट कैप। एक पॉइंट एक ट्रिलियन से लेके एक पॉइंट पांच ट्रिलियन डॉलर्स यहीं घूम रहे हैं हम लोग, और कहीं नहीं है। सो अगर तुम देखोगे ना तो स्टॉक मार्केट, ये टोटल crypto market है, बट सेम वैसी जैसा बिटकॉइन का चार्ट है, और ये भी 200 वीकली मूविंग एवरेज के ऊपर है। तो हम लोग बहुत जल्दी एक अच्छा खासा पंप ओवरऑल crypto market में भी देखेंगे और ओवरऑल बिटकॉइन में भी देखेंगे। ओके, कुछ altcoins जिनको इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है और वो अच्छी रैली दिखा रहे हैं, उसमें तुम देख सकते हो हमारे एआई टोकन्स। मैंने अभी बात की रेंडर टोकन, ये तो भैया अब मैं क्या ही बोलूं, मेक श्योर सब्सक्राइब करो, ऐसे टोकन्स मिस मत करो। ओके, नौ परसेंट इम्यूटेबल एक्स जो है वो चार परसेंट, एक्सी इन्फिनिटी मेरे भाई बहुत टॉप से बहुत नीचे गिरा है, बट अगेन मैं वही कहूंगा यार, एक बार जब गेमिंग का जूम आएगा ना वापस से वो हवा, तो ये टोकन भी बहुत अच्छी खासी रैली दिखाएगा। ओके, सो ओवरऑल मार्केट अच्छी है, बट दो टोकन्स जो हम लोगों को हमारे पोर्टफोलियो में ऐड करने हैं। सबसे पहले Synthetix टोकन। ये Synthetix टोकन्स की ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर तुम देखोगे ना तो मेरे भाई सबसे ऊपर डी वाई डी एक्स है पोप एक्सचेंजेस में, उसके बाद Synthetix है। Synthetix क्या करता है बेसिकली, तुम्हारे एक्चुअल रियल वर्ल्ड एसेट्स को सिंथेटिक एसेट्स बना के ट्रेड करता है। मतलब तुम एप्पल का स्टॉक चाहिए तो यहाँ पे ऐसा crypto में खरीद सकते हो। ओके, उसके लिए मैंने हमेशा बोला मुझे जीएनएस अच्छा लगा है, बट अगेन यार इसके और बहुत सारे फायदे हैं। ओके, सो ये एक अच्छा प्रोजेक्ट है। करंटली अगर हम लोग देखेंगे तो थोड़ा पिटा हुआ है, बट मेरे भाई ऐसा नहीं कि इसको पोर्टफोलियो से इग्नोर किया जा सकता है। मैं वही तुम्हें कह रहा हूँ, जिसके फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है ना, वैसे प्रोजेक्ट्स को इग्नोर मत करो। और इसे अगर हम लोग यहाँ लें, ओके, तो तुम देख सकते हो थोड़ी सी स्पेस और है, बट 2.19 या 2.2 डॉलर्स पे ये बहुत अच्छे बाइंग जोन पे है। ये बिल्कुल मत सोचो यार कि वापस यहाँ आ सकता है, क्योंकि ये देखो कि वो कहाँ से आया है। ओके, यहाँ से अगर वो टू एक्स थ्री एक्स भी होता है ना तो कोई बड़ी बात नहीं है, राइट। और नीचे जाने के लिए उसके पास जगह ही नहीं है। सो Synthetix एक बहुत अच्छा टोकन है। और दूसरा टोकन जिसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है मेरे भाई, Avalanche. अब देखो लूना जो इसका कॉम्पिटिटर था वो अब गेम में है नहीं। ओके, सोलाना की वैसे बैंड बज रही है। ओके, I know Solana वापस ऊपर जाएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सोलाना को इग्नोर करो, सोलाना तुम्हारे पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए थोड़ा, बट ये टोकन भी उतना ही जरूरी है मेरे भाई। ढेर सारे नए एप्लीकेशन इसके ऊपर चल रहे हैं। तुम यहाँ अगर देखोगे तो सर्कल ने जो है वो अपना यूरो बेस्ड स्टेबल कॉइन जो है वो Avalanche के ऊपर यूज किया और लॉन्च किया। भाई फीस ही नहीं है। तुम यही आर्बिट्रम यूज करने चले जाओ, तुम यही जीके सिंक, ये अपना अभी तुम वही देखो airdrop के लिए अपने को जीके सिंक या ये स्टार्क नेट या फिर वो कौन सा कचरा लेयर जीरो, ये सब चीजें यूज करनी पड़ती है। अब तो मैं लेयर जीरो की भी एक उदाहरण दूंगा ना मेरे भाई। अब मैंने कल परसों उसमें ट्रांजेक्शन मारी थी, ओके, तो वो अभी तक चल रही है, मतलब अभी तक वो ट्रांजेक्शन क्लियर ही नहीं हुई है। अभी तुम अगर यहाँ देखोगे प्रॉब्लम ये यहाँ दिखा दे शायद या जो भी है, बट मेरे भाई वो ट्रांजेक्शन चलती ही जा रही है। सो मैं तुम्हें वही कह रहा हूँ कि वो सब टोकन्स जो अभी तक आए नहीं हैं या जिनकी परफॉर्मेंस वैसी है उसके पीछे मत भागो। ठीक है, फ्री का पैसा मिल रहा है हम लोग ले लेंगे, थोड़ा बहुत इन्वेस्ट भी कर रहे हैं कि चलो airdrops वैसे भी फ्री नहीं है, तुम at the end of the day transaction cost भी पे करते हो, तुम उनके टोकन्स भी खरीदते हो, राइट। बट ये अच्छे टोकन्स इग्नोर मत करो, ओके। और airdrop के चक्कर में बिल्कुल भी अच्छे अच्छे टोकन्स जो आज कौड़ियों के भाव मिल रहे हैं उनको मिस मत करना, ओके। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.